हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रभाकर और आपका स्वागत है Studykar पर। तो दोस्तों, आज है 15 अगस्त 2021 और भारत अपना 75वां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है। तो आप सभी को भी 75वें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज के इस लेक्चर में हम जानेंगे कि भारत के अलावा और कौन से देश हैं जो कि 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट करते हैं। तो फ्रेंड्स, भारत के अलावा पांच और ऐसे देश हैं जो कि 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट करते हैं। तो इस लेक्चर में हम उन्हीं देशों को जानने वाले हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं कि वो कौन-कौन से देश हैं जो कि 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया की। तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों देश 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं और यहाँ के लोग इसे जापान से स्वतंत्रता मिलने वाले दिन के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं। दोस्तों, 15 अगस्त को दोनों ही देशों में सरकारी छुट्टी होती है और यहाँ इस दिन को गुआंग वोकजे ओल कहा जाता है, जिसका मतलब होता है रोशनी की बहाली का वक्त। 1945 में अमेरिका और सोवियत सेना ने मिलकर के कोरिया पर 35 साल पुराने जापानी कब्जे को खत्म कर दिया था। यानी 1945 में अमेरिका और सोवियत संघ की सेना ने मिलकर के कोरिया को आज़ाद करवाया था, लेकिन बाद में 1948 में कोरिया का विभाजन हो जाता है और कोरिया दो भागों में बढ़ जाता है, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया। फ्रेंड्स, अगला नेशन देखते हैं कौन सा है, तो ध्यान से सुनिएगा इसका नाम लिकटेंस्टीन एक देश है जो कि बहुत ही छोटा देश है दोस्तों, यूरोप की कंट्री है। तो इसमें भी 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। लिकटेंस्टीन की गिनती दुनिया के सबसे छोटे देशों में होती है। इसे 1866 में जर्मन शासन से स्वतंत्रता मिली थी। यह देश 1940 से 15 अगस्त को अपने राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाता आ रहा है। दोस्तों, 5 अगस्त 1940 को लिकटेंस्टीन सरकार ने आधिकारिक तौर पर 15 अगस्त को राष्ट्रीय छुट्टी का दिन घोषित किया था। यानी 1940 में इसकी ऑफिशियल घोषणा की गई थी कि 15 अगस्त को राष्ट्रीय दिवस मनाया जाएगा। नेक्स्ट कंट्री है दोस्तों रिपब्लिकन ऑफ कॉन्गो। दोस्तों, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो भी 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट करता है। बात करते हैं कॉन्गो की, तो कॉन्गो अफ्रीका महाद्वीप के मध्य में बसा हुआ एक लोकतांत्रिक देश है। भारत की आज़ादी से 13 साल बाद यानी 1960 में इसे आज़ादी मिली थी। 1880 से लेकर आज़ादी तक इस देश पर फ्रांस का कब्जा हुआ करता था। अगर हम इस देश की बात करें तो क्षेत्रफल के हिसाब से कॉन्गो अफ्रीका महाद्वीप का तीसरा सबसे बड़ा देश है। दोस्तों, अगला देश है बहरीन। बहरीन भी 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। तो ध्यान से सुनिएगा बहरीन के बारे में। भारत की ही तरह बहरीन पर भी अंग्रेजों का शासन हुआ करता था। 15 अगस्त 1971 को ब्रिटेन की सेना के साथ बहरीन का समझौता हुआ और देश को आज़ादी मिल गई। दोस्तों, बहरीन 16 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाता है, लेकिन ऑफिशियल तौर पर उसे 15 अगस्त को ही ब्रिटेन से आज़ादी मिली थी।
इसकी वजह यह है कि 16 अगस्त को बहरीन के शासक ईसा बिन सलमान अल खलीफा ने गद्दी संभाली थी। दोस्तों, तो इस प्रकार से हमने डिस्कस किया है पांच ऐसे देशों को जो कि भारत के अलावा 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। तो आपको ये लेक्चर कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बताएं और इस लेक्चर को लाइक कर दें अगर आपको पसंद आया है, शेयर कर दें दोस्तों के साथ जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं इसी प्रकार की और इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ। तब तक के लिए।